हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Poco c50 फ़ोन में आप लोग रैम को कैसे इंक्रीज़ कर सकते हो। अगर आपके पास एक Poco c50 फ़ोन है गाइस, उसमें जो आप लोगों को रैम को इंक्रीज़ करना है तो कैसे करोगे, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो रैम को इंक्रीज़ करने के लिए यहाँ पर आप लोगों को सेटिंग्स में जाना है और नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस एडिशनल सेटिंग्स का, तो इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा नीचे एक ऑप्शन होगा मेमोरी एक्सटेंशन का, इस पर क्लिक कर दीजिए। देख सकते हैं ये ऑप्शन ऑन है और ऑफ है, इसको गाइस हमें ऑन करना है, ठीक है गाइस। तो ऑन करने के लिए हम इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद नीचे रिबूट लिखा हुआ आएगा, रिबूट पे क्लिक कर देंगे और आपका फ़ोन स्विच ऑफ होके ऑन हो जाएगा और आपका ये ऑप्शन भी ऑन हो जाएगा। तो ये ऑप्शन ऑन होने से आपका वन जी बी रैम यहाँ पर इंक्रीज़ हो जाएगा, ठीक है गाइस। तो ऐसे करके आप लोग रैम को इंक्रीज़ कर सकते हो। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हो गाइस, उसके बाद और एक्स में आप, आप लोगों को अच्छा टिप्स बताने वाला हूँ। जैसे आप लोग आपका रैम अगर दो जी बी है तो आपका फ़ोन चार जी बी रैम जैसा फास्ट हो जाएगा, ठीक है गाइस। उसको करने के लिए यहाँ पर आप लोगों को नीचे जाना है सेटिंग से। नीचे जाने के बाद जो आप लोगों का एक ऑप्शन होगा गाइस यहाँ पर एडिशनल सेटिंग्स का, इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है एक्सेसिबिलिटी का, इस पर क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर देख सकते हैं विजन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, विजन के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर एकदम नीचे देख सकते हैं एक ऑप्शन है रिमूव एनिमेशन का, इसको ऑन कर लीजिए। ऑन करने के बाद गाइस आपका फ़ोन जो है यहाँ पर बहुत ही फास्ट हो जाएगा, आप लोग देख सकते हो, ठीक है गाइस। तो ऐसे करके भी आप लोग अपने रैम को इंक्रीज़ कर सकते हो, आपको लगेगा ही नहीं आपका रैम बहुत कम है, ठीक है गाइस। तो ये ऑप्शन ऑन होने से आपका रैम जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगा और आपका फ़ोन बहुत फास्ट हो जाएगा। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Poco c50 फ़ोन में रैम को इंक्रीज़ कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।